हाय, मैं हूं Dr. Puneet Kant Arora. मैं Consultant और head neurosurgery Manipal Hospital Gurugram. आज हम बात करेंगे Minimal Invasive Spine Surgery. जैसा कि नाम से क्लियर हो रहा है कि इसमें बहुत ही छोटा चीरा दिया जाता है, उससे सर्जरी की जाती है। किसी समय कहा जाता था कि minimal invasive spine surgery is the future, कि ये फ्यूचर है स्पाइन सर्जरी का, बट अभी ये प्रेजेंट है क्योंकि मोस्ट सर्जरीज मिनिमल इन्वेजिव तकनीक से ही की जाती हैं और रिकमेंडेड भी यही है। तो मिनिमल इन्वेजिव सर्जरी के बारे में बात करें तो ये सर्जरी बेसिकली की जाती है एक बहुत ही छोटी सी ट्यूब से, जिसमें बहुत ही छोटा सा इंसिजन लगता है और एक ट्यूब के थ्रू माइक्रोस्कोपिक या एंडोस्कोपिक तरीके से सर्जरी की जाती है। क्योंकि ये बहुत ही एक छोटा इंसिजन होता है और एक ट्यूब के थ्रू सर्जरी की जाती है, तो इसमें पोस्ट ऑपरेटिव पेन, जो ऑपरेशन के बाद दर्द होता है, वो काफ़ी कम रहता है। क्योंकि इसमें सर्जरी के बाद पेन बहुत कम होता है और ब्लीडिंग काफ़ी कम होती है और इन्फेक्शन के चांस काफ़ी कम होते हैं, तो ऑपरेशन के बाद पेशेंट का अपना नॉर्मल ज़िंदगी में लौटने का जो प्रक्रिया है वो बहुत छोटी हो जाती है। तो ये ऑलमोस्ट एक स्कारलेस सर्जरी है, क्योंकि तीन महीने बाद वो आपको इंसिजन या जो जो कट लगता है उसका निशान भी नहीं दिखता है। जो मैं अपने पेशेंट्स से डिस्कस करता हूँ Minimal Invasive Spine Surgery के बारे में, तो मैं उसको फिर पांच कैटेगरीज में डिवाइड करता हूँ। पहली है डीकम्प्रेशन। हम एक ट्यूब के थ्रू कोई भी बोनी स्पर है या कोई भी डिस्क है, जो आम भाषा में आपने सुना होगा कि डिस्क प्रोलैप्स हो जाती है जिसकी वजह से लेग में पेन होता है, टांग में दर्द होता है, तो उसके लिए हम बहुत ही एक छोटे इंसिजन से उस सर्जरी को परफॉर्म करते हैं। और हम जो भी पार्ट उस नर्व को दबा रहा होता है, चाहे वो हड्डी का हो, चाहे वो डिस्क हो या कोई सॉफ्ट टिश्यू हो, उसको हटा के नर्व पे से कंप्रेशन हटा सक हटा देते हैं, जिसको हम डीकम्प्रेशन सर्जरी कहते हैं। उसके अलावा जो सेकंड कैटेगरी है वो है जिसमें हम डिस्क रिप्लेसमेंट कर देते हैं। किसी जॉइंट में जो आर्टिफिशियल डिस्क डालते हैं उसको हम बोलते हैं आर्थ्रोप्लास्टी। तो ये सर्जरी भी मिनिमल इन्वेजिव तरीके से हम यहाँ पे करते हैं। उसके अलावा जो बहुत ही कॉमन है कि डीजनरेटिव स्पाइन डिजीज़, उम्र के साथ जो स्पाइन में चेंजेस आते हैं उनके लिए जो सर्जरी की जाती है फ्यूजन सर्जरी, वो भी हम मिनिमल इन्वेजिव तरीके से यहाँ पे करते हैं। मिनिमल इन्वेजिव तरीके से करने का जैसे मैंने बताया कि क्योंकि इंसिजन छोटा होता है, पोस्ट ऑपरेटिव पेन कम होता है, तो पेशेंट अपनी नॉर्मल लाइफ में बहुत जल्दी वापस रिकवर कर सकता है। उसके अलावा Hospital स्टे भी इस सर्जरी में काफ़ी कम रहता है।
चौथी जो कैटेगरी है उसमें जो हम एक यूनिक चीज़ कर रहे हैं कि हम इंट्राड्यूरल जो कि ट्यूमर्स रहते हैं स्पाइन के, वो भी मिनिमल इन्वेजिव तरीके से कर रहे हैं, इंट्राड्यूरल भी और एक्स्ट्रा ड्यूरल भी। हर तरह के spine tumour up to a certain size, usually तीन सेंटीमीटर तक के ट्यूमर हम मिनिमल इन्वेजिव तरीके से निकाल सकते हैं विदाउट पेशेंट को कोई एडिशनल डेफिसिट के हम पूरा ट्यूमर निकाल सकते हैं और पेशेंट अपनी नॉर्मल ज़िंदगी में बहुत जल्दी वापस लौट जाते हैं। इसके लिए बड़ा चीरा दे के ज़्यादा पूरा खोल के हड्डी हटाने की आजकल ज़रूरत नहीं पड़ती है, क्योंकि एडवांस टेक जो टेक्नोलॉजी है उसमें हम एक बहुत ही छोटे रास्ते से माइक्रोस्कोप और एंडोस्कोप की मदद से बहुत ही संकरे रास्ते से पूरा का पूरा ट्यूमर हटा सकते हैं। उसके अलावा स्पाइन में कुछ वस्कुलर पैथोलॉजीज़ होती हैं जिसमें कि कोई अबनॉर्मल वेसल हो सकती हैं, जैसे ड्यूरल एवी फिस्टुला या एवीएम हो सकते हैं, उनको भी हम up to a certain size minimal invasive spine surgery से हैंडल कर सकते हैं, टैकल कर सकते हैं। ये हम बहुत ही कम सेंटर्स में से हैं जो कि intradural minimal invasive spine surgeries भी ऑफ़र करते हैं, क्योंकि हमारी इसमें एक्सपर्टीज़ है, तो हम बहुत ही गिने चुने सेंटर्स हैं जो ये काम कर रहे हैं, उसमें से हम हम भी एक हैं। तो अगर आपको भी स्पाइन से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है जिसका आप कोई सॉल्यूशन ढूंढ रहे हो, तो एक बार हमारे पास आइए, हम उसका बहुत ही एक कम इंसिजन से और मिनिमल इन्वेजिव स्पाइन सर्जरी से उससे आपको निजात दिलाने के प्रयत्न करेंगे।